नमस्कार एक फिर सबका सवागत है क्रिकेट केसरी में मैं हूँ अविनप भारत और वेस्टेंडीज के बीच होने वाले पहले टीट्वेंडी से पहले भारत के कप्तान रोहिश शर्मा और पूरी टीम आगामी सीरीज के लिए तयार हैं उन्होंने बताया कि वेस्टेंडीज इस T20 फॉर्मेट में एक चैलेंजिंग टीम है और साथ हमारे लिए भी खेलना चैलेंजिंग होगी इसके बाद उन्होंने बताया कि कैसे टीम को एक्जिक्यूट कर सकते हैं तो उन्होंने बताया कि उनकी टीम कंस्टी क्रिकेट नहीं खेलती भले ही वर्ल्ड कप टीम नह ही डर कर खेले हमारे टीम काफी अच्छी है फिर उन्होंने अपने और शिखर्धवन के बीच के बॉंडिंग की बात कि तब उन्होंने बताया जी हां हमारे और शिखर्धवन के बीच अच्छी समझदारी है हम दोनों ने काफी लंबे समय तक साथ बल्लेबाजी कि इस उन्होंने हाला कि प्लेंग 11 को लेकर वैसी कोई बात नहीं कही पर जहां तक लग रहा है वैसे में देखा जाए तो जड़ेजा टीम का हिस्सा नहीं होंगे उनके जगह पर फिर से अक्षर पटेल को मौकर दिया जा सकता है वहें केल राहूल को भी वेस्ट इंडी दौरे के स्कॉर्ड में रखा गया था पर कोरोना संग्रमित होने की वज़ए से वह इस दौरे पर नहीं जा सके पर उमीद लगाई जा रही है कि वह चौथे और पांच में टी-20 के लिए टीम से जुड़ सकता है तो क्रिकेट से जुरी ऐसी है और वी अपडेट को जानने के लिए देखते रही क्रिकेट केसरी